नमस्कार, आप देख रहे हैं rad news. मैं हूं योगेश चक्रवर्ती। बिहार के चार विधानसभा क्षेत्रों में उपचुनाव हो रहे हैं और आज प्रचार का आखिरी दिन था, यानी कि चारों विधानसभा में प्रचार का शोर थम गया है। तमाम राजनीतिक दल जीत के दावे कर रहे हैं, चाहे वो इंडिया गठबंधन हो या फिर NDA गठबंधन। और इस वक्त हमारे साथ बीजेपी नेता और राघोपुर के पूर्व विधायक satish rai जी हमारे साथ हैं। आइए इनसे बात करते हैं। आप कैसे देख रहे हैं इस उपचुनाव को?
देखिए, जो उपचुनाव बिहार में चार जगह होने जा रही है, प्रचार समाप्त होने का है आज। इसमें NDA का वोटर इंटैक्ट है और नीतीश जी जब से साथ आए हैं और भाजपा बहुत सोच समझ करके टिकट का भी चयन किया है, कैंडिडेट का। और हमें लगता है जैसा कि रिपोर्ट मिल रहा है, कई जगह जाने का भी मौका मिला है, उसमें हम चारों सीट NDA जीत रही है। दावा विपक्ष के लोग कर रहे हैं, दिग्भ्रमित कर रहे हैं मतदाताओं को। nitishkumar जी और भाजपा दोनों के जो विकास का कार्य है, इस चीज़ को जनता देख रही है। बेलागंज, इमामगंज, tarari, ramgarh ऐसा क्षेत्र जो काफ़ी पिछड़ा हुआ इलाका था, ये चारों क्षेत्र में जो घर घर बिजली, गांव-गांव में सड़क, हर पंचायत में plus two high school plus two और स्वास्थ्य व्यवस्था उत्तम हुआ है। आम पब्लिक में इस बात की चर्चा है कि जो देता है, जो काम किया है, हम उसके साथ खड़े हैं। लेकिन विपक्ष के लोग दिग्भ्रमित कर रहे हैं लोगों को कि भाजपा को सांप्रदायिक कह रहा है लोग, जो विपक्ष के लोग हैं भाजपा को सांप्रदायिक कर रहा है, nitishkumar के कार्यकलाप पर उंगली उठा रहे हैं, जबकि nitishkumar जी के पहले 2005 के पहले बिहार में क्या था हम सब लोग जानते हैं। हम बार बार उससे पाँच के पहले की यात्रा में नहीं जाना चाहते हैं। मैं चाहता हूं कि जो आज के लोग, आज के नौजवान पीढ़ी, युवा पीढ़ी ये समझे बुझे कि ये जो विकास हुआ है कब से हुआ है। बिहार में जो विकास की धारा बही है कब से, 2005 के बाद जब NDA की सरकार बनी, nitishkumar के नेतृत्व में बिहार में सरकार बनी, उस समय से अंतिम पंक्ति में बैठे हुए लोगों, गांव टोला में भी विकास की किरण पहुंचाने का काम nitishkumar जी किए हैं। और 2014 से जब दिल्ली में सरकार बनी है, केंद्र में सरकार बनी है नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में, नरेंद्र मोदी की जी नरेंद्र मोदी जी के द्वारा जो कार्यकलाप, जो योजना लागू किया गया है, उस योजना से आज गरीब गुरबा को बहुत लाभ मिला है।
बिल्कुल, लेकिन कहा जा रहा है कि इस जो चार सीटों पे उपचुनाव हो रहे हैं उसमें NDA की स्थिति आप कह रहे हैं कि बहुत अच्छी है, हम लोग चारों सीट जीत रहे हैं, लेकिन कहा जा रहा है कि जो जीतन राम मांझी हैं उनकी बहू की स्थिति पतली है, क्योंकि वहाँ पे जो है एंटी इनकम्बेंसी हद हावी है। उसी तरह से बेलागंज के बारे में कहा जा रहा है कि बेलागंज जीतना आप लोग के लिए उतना आसान नहीं होगा। tarari के बारे में कहा जा रहा है कि आप लोग फाइट दे रहे हैं, जहां से बीजेपी के उम्मीदवार बसंत पांडे हैं। तो एक बाकी जो ramgarh है वहाँ पे भी का, ए, जो महागठबंधन के लोग हैं वो अपने आप को मजबूत स्थिति में कह रहे हैं। तो आप जो जीत के दावे कर रहे हैं उसका आधार सिर्फ nitishkumar के काम है?
देखिए, मेरा आधार है कि जो NDA सरकार में काम हुआ है, हम काम पर ही वोट मांग रहे हैं। और बिहार जो अमन चैन कायम है बिहार में, जो पहले भयभीत होता था बिहार के लोग, आज भयभीत नहीं है। आज उन्मुक्त होकर के घूम रहा है लोग, कहीं भी आना जाना, रात के बारह बजे भी जाता है आता है। कभी पहले हम बहुत पहले देखते थे जहानाबाद जाने में, इमामगंज में तो जाना ही नहीं चाहता था लोग चार बजे के बाद, लेकिन आज बारह बजे रात में भी हम लोग जा रहे हैं। तो हम लोग वोट इसी बेस पर मांग रहे हैं, मतदाताओं से ही अपील कर रहे हैं कि जो सरकार ने आपको अच्छा काम करके दिखलाया है, अमन चैन कायम किया है, चुस्त प्रशासन दिया है, डेवलपमेंट का काम किया है, उसी आधार पर आप हमको वोट दीजिए। और आज की पीढ़ी को भी समझना चाहिए, चाहे इमामगंज हो, इमामगंज में कोई एंटी इनकम्बेंसी नहीं है। इमामगंज में पढ़ी लिखी एम ए पी एच डी उम्मीदवार हमारा है। और बेलागंज में मनोरमा देवी, ये भी अच्छी पढ़ी लिखी महिला है और ख़ास करके इसका प्रभाव है गया में।
हम्म,
और पहले जो सुरेंद्र यादव जी वहाँ से एम एल ए रहे हैं, उनका बेटा आया है, तो परिवारवाद का आरोप अब किस पर नहीं, किसी पर नहीं लगेगा। सब जो कार्य करता है वो चाहता है चुनाव लड़ना।
बिल्कुल।
tarari में सुनील पांडे जी का बेटा लड़ रहा है, वहाँ पर माले एक फैक्टर है। माले का बेस वोट जो है वो कहीं ना कहीं rjd या जदयू से मिलता जुलता वोट है। माले का कोई अपना बेस वोट है, बैंक है नहीं। प्रशांत किशोर जी का अपना कोई बेस वोट बैंक है नहीं। वो केवल चाहते हैं कि बुद्धिजीवी जो पढ़े लिखे लोग हैं उनको दिग्भ्रमित करके वोट लेना। लेकिन अभी देश को आवश्यकता है, राज्य को आवश्यकता है nitishkumar को, और देश की आवश्यकता है नरेंद्र मोदी जी का।
लेकिन कहा तो ये जा रहा है कि nitishkumar NDA के साथ कब तक हैं, इस पर बड़ा संकट है, बड़ा सवाल है, और nitishkumar कभी भी आप लोग का साथ छोड़ सकते हैं, ये भी सूचनाएं आ रही है। वहीं ये भी कहा जा रहा है कि जो चुनाव नतीजे होंगे ये चार विधानसभा क्षेत्र के, वो तय करेंगे बिहार के राजनीतिक भविष्य, और अगर NDA अच्छा परफॉर्म नहीं की तो NDA जो है बिखर भी जाएगी।
तो मैं आपके माध्यम से NDA के जो समर्थक हैं, मतदाता हैं, उनसे मैं अपील करूंगा कि आप अगर यूनाइट रहेंगे, आप एक रहेंगे, चूँकि बीस सालों से आपकी सरकार है, NDA के जो समर्थक उनकी सरकार है और उनके सरकार में विकास का कार्य हुआ है, उनका वोट नहीं बंटना चाहिए। अगर हमारा वोट बटेगा तो ज़रूर हम लूज कर सकते हैं, लेकिन वोट बंटने का कोई कारण दिखाई नहीं दे रहा है। ऐसा नहीं कि बिहार में अराजकता की स्थिति है। दो हज़ार पाँच के पहले माननीय उच्च न्यायालय ने कमेंट किया था बिहार में अराजकता की स्थिति है, जंगल राज की का उपमा दिया था, हाई माननीय हाईकोर्ट ने दिया था। तो आज वो स्थिति नहीं है। आज
ये ये बताएं कि नीतीश जी आपके साथ रहेंगे?
एकदम साथ रहेंगे। वो तो बार बार कह रहे हैं कि मैंने गलती किया rjd के साथ जा करके। rjd से इनका नेचर मिलता नहीं है। परिस्थिति बस चले गए हैं, किसी के गुमराह करने पर चले गए होंगे। उन्हें ऐसा लगा होगा कि भारतीय जनता पार्टी बड़ी पार्टी है और इस पार्टी ये पार्टी में हमको एडजस्टमेंट नहीं हो सकता है, इसलिए वो चले गए होंगे।
कभी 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 किसी ने कहा था nitishkumar के बारे में कि ये परिस्थितियों के मुख्यमंत्री हैं, क्या सचमुच ऐसा है?
नहीं नहीं, ऐसा नहीं, परिस्थिति के मुख्यमंत्री नहीं है। बिहार की ऐसी परिस्थिति थी कि वो जो उस समय राजद के खिलाफ जो गठबंधन बना, NDA बना, उसके मुखिया nitishkumar को माना गया था। उन्हीं के नेतृत्व में चुनाव हुआ था और अपार बहुमत आया था। 2010 में तो 22 सीट पर सिमट गए थे rjd, विरोधी दल का नेता का दर्जा भी नहीं मिला था। लेकिन ठीक है, nitishkumar जी के जाने से rjd को फायदा हो गया है, लेकिन उसका फल भी बिहार भोग रहा है। बहुत सारा काम धीरे धीरे बाधित भी हुआ है, लेकिन फिर पुनः पटरी पर आ गया है। आज विकास तेज़ी से आगे बढ़ रहा है, इसलिए हमें लगता है कि हर विधानसभा, चारों विधानसभा क्षेत्र में निश्चित तौर पर NDA की ही जीत होगी, दूसरा कोई आगे नहीं है।
बिल्कुल तो ये बिल्कुल तो ये थे बीजेपी के नेता और raghopur विधानसभा क्षेत्र के पूर्व विधायक satish rai, जिन्होंने साफ तौर पे कहा कि बिहार के चार विधानसभा क्षेत्रों में हो रहे उपचुनाव में चारों की चारों सीट पर NDA का कब्जा होगा और इसकी वजह इन्होंने nitishkumar को बताया कि nitishkumar के काम की वजह से, विकास की वजह से जनता NDA के उम्मीदवारों के पक्ष में वोट करेगी। लेकिन देखना है कि तेरह तारीख को क्या होता है और फिर चुनाव नतीजे क्या कुछ कहता है। फिलहाल इतना ही। आप हमें फेसबुक पर फॉलो करें, यूट्यूब पर subscribe करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स कर अपना महत्वपूर्ण विचार और सुझाव ज़रूर दें। धन्यवाद।